Hello everyone, welcome to physics time. तो आज हम डिस्कस करते हैं हमारे नेक्स्ट 15 क्वेश्चंस ऑफ पेपर 2019। जो इसे लास्ट वीडियो थी उसमें हमने 91 से 105 तक डिस्कस किए थे क्वेश्चंस, उनके सॉल्यूशंस। यहाँ हम डिस्कस करेंगे 106 से 120 तक। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है कि हमें डायमंड की परमिटिविटी दी हुई है, उसकी ससेप्टिबिलिटी निकालनी है। देखो htet में ना अगर आपको फॉर्मूलाज याद है ना तो आपके क्वेश्चंस डायरेक्ट निकलेंगे, क्योंकि बहुत कम क्वेश्चंस होते हैं जो, अ, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा ही फॉर्मूलाज अप्लाई करने पड़ते हैं, मतलब डायरेक्ट फॉर्मूलाज पे निकलते हैं। तो इसका फॉर्मूला क्या है आपको पता है? ससेप्टिबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है? 1 plus susceptibility is equal to relative permittivity. Relative permittivity है ये ई आर। तो यहाँ से हमें ससेप्टिबिलिटी निकालनी है, उसका फॉर्मूला ये हो गया। रिलेटिव परमिटिविटी को क्या लिखते हैं? Epsilon by epsilon naught. Epsilon क्या है? परमिटिविटी ऑफ दैट सब्सटेंस या दैट मीडियम, और epsilon naught permittivity in free space. तो दोनों को, सॉरी यहाँ, अ, सिंबल्स गलत हो गए, तो हम यहाँ पर पुट कर देंगे दोनों की वैल्यूज। जैसे ही यहाँ पर वैल्यूज पुट करेंगे हम, इनको अगर आप सॉल्व करोगे, देखो अगर आप यहाँ पर ना क्वेश्चन को अप्रोक्सीमेशन में ले जाके सॉल्व करोगे तो इसके आंसर्स देखो 15, 16, 14 सारे ही बिल्कुल सिमिलर सिमिलर आंसर्स हैं। तो इसको हो सके जहाँ तक एग्जैक्ट सॉल्व करने की कोशिश करना। ये 16 पे कटते हैं, तो ये आ गया हमारा आंसर आ गया 15। मूविंग टू नेक्स्ट, ये वाला क्वेश्चन 2018 में रिपीट, 18 का ही क्वेश्चन है, अब रिपीट हो गया। इसमें हमें क्या निकालना है? Root mean square value of current. और ये क्वेश्चन मुझे लगता है रिपीट होता रहता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, हमें आई की वैल्यू दी हुई है, हम क्या करेंगे आई वन और आई टू, जो ये कॉस और साइन वाले क्वेश्चंस होते हैं इसमें आई वन आई टू जो होता है ना वो आई की टर्म्स में ही होते हैं, इधर इन साइन और इधर इन कॉस। तो हम मान लेते हैं एक कॉस थीटा में एक साइन थीटा में है। जब इनके स्क्वायर करके ऐड करेंगे this will become this equation. तो आर एम एस की वैल्यू क्या होती है? आई बाई रूट टू। किसी की भी रूट मीन स्क्वायर वैल्यू निकालनी है उसको रूट टू से डिवाइड कर दो और हमारे पास ये वैल्यू आ गई, इसे ऑप्शन से मैच कर लेंगे। मूविंग टू नेक्स्ट, अब इलेक्ट्रॉनिक्स के भी दो क्वेश्चन तो डेफिनेट होते ही हैं हर पेपर में। तो ये हमारा क्वेश्चन है गेट्स के ऊपर, बुलियन एक्सप्रेशन के ऊपर। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स बिल्कुल नहीं आती है तो आप गेट्स पढ़ लो थोड़े से, आपके दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन वहाँ से हो जाएंगे।
तो इसमें हमें एक बुलियन एक्सप्रेशन दी हुई है P plus P bar Q। हमें क्या करना है, हमें ये बताना है कि ये किसमें, इनमें से किसमें से मैच कर जाएगी। देखो हम इसे के मैप से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको ये ट्रुथ टेबल याद है तो फिर ये और भी इजी हो जाएगा। ये वाला के मैप से मुश्किल हो जाएगा आपके लिए करना। तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं, ट्रुथ टेबल बनाएँगे। ट्रुथ टेबल बनाने का तरीका क्या है, हम इनपुट की पॉसिबिलिटीज रखेंगे कितनी हो सकती हैं। इनपुट पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं तो zero zero, zero one, one zero, one one. आपको बाइनरी काउंटिंग तो लिखनी आती होगी, 0 से 3 तक लिख लो। अब जब दोनों ही इनपुट 0 हैं तो इसका आउटपुट हमने y मान लिया, सपोज y आएगा तो y क्या आएगा, इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, p क्या है यहाँ पे 0, p बार क्या आएगा, जो p की वैल्यू है उसका रिवर्स यानी 1, q क्या आएगा 0। जब हम इसे सॉल्व करेंगे अलजेब्रिकली तो आएगा 0, यानी कि इसका आंसर यहाँ जाएगा 0। जब सेकंड वैल्यू पुट करेंगे P 0 और Q 1 इस इक्वेशन के अंदर तो क्या जाएगा, ये इसे सॉल्व करेंगे इस तरह तो ये क्या जाएगा 1। इस तरह चारों सॉल्व करके जब हम यहाँ लिखेंगे तो ये बन जाएगा। और अगर आपको पता हो ये किसकी ट्रुथ टेबल होती है, और गेट की ट्रुथ टेबल होती है, तो ये किसके इक्विवेलेंट हो गया हमारा, और के। Now moving to our next question. A magnetic field B naught is applied to a paramagnetic substance. In the interior of the substance, the magnetic field produced by atomic, atomic magnetic dipoles of the substance. Of course, इससे कम मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा लेकिन सेम डायरेक्शन में प्रोड्यूस होगा। ये रहा इसका, sorry, this is the answer. Direct है ये क्वेश्चन। तो कुछ थ्योरी वाले क्वेश्चन सीधे सीधे होते हैं, उनको हमें ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ता। देखो ये क्वेश्चन है, इसे देख लेना, ये थोड़ा क्रैमिंग टाइप क्वेश्चन होगा, इसे क्रैम करके रखोगे तो बेटर रहोगे, क्योंकि ये सिर्फ इतना ही क्वेश्चन नहीं, इसे आगे भी बन सकता है, लेकिन इन्होंने सिर्फ इक्वेशन पूछी है, इक्वेशन को सॉल्व करना भी पूछ सकते हैं आपसे डायरेक्ट, तो आपको इक्वेशन याद होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है एक एक्स, वो डिके हुआ वाई में, वाई डिके हो रहा है फर्दर किसी और में, तो हमें यहाँ पर क्या निकालना है, population of Y with the function of time. कैसे, यहाँ पर एक्स डिके हो रहा है वाई में, वाई डिके हो रहा है जेड में। सपोज एक्स का डिके रेट क्या है, लैम्डा एक्स, वाई का लैम्डा वाई।
तो हम इसकी डिसइंटीग्रेशन इक्वेशन कैसे लिखेंगे? D N X by D T. ये कैसे डिसइंटीग्रेट हो रहा है? डिसइंटीग्रेट हो रहा है यानी माइनस लैम्डा एक्स, और इसकी पॉपुलेशन कितनी थी स्टार्टिंग में? एन एक्स नॉट। नाउ अब जो y है वो y क्या हो रहा है? X में z में डिसइंटीग्रेट हो रहा है, लेकिन x वाला सब्सटेंस उसे बना के भी चल रहा है। तो D N Y D T क्या हुआ? Lambda X by N X, यानी ये तो फॉर्मेशन हो रही है माइनस ये उसका डिसइंटीग्रेशन हो रहा है। उसके बाद z का कैसे है? Z तो सिर्फ फॉर्म हो रहा है, z जो लास्ट में बच गया वो स्टेबल है और वो फॉर्म हो रहा है सिर्फ, उसमें कोई डिसइंटीग्रेशन नहीं हो रही। और किस रेट से बन रहा है वो? Lambda Y by lambda Y into N Y. तो हमारे पास ये तीनों इक्वेशंस आ गई। अभी सेकेंड इक्वेशन को इंटीग्रेट कर दो and we will get this. अब इसको इंटीग्रेट करना नहीं सीखना है हमें, so just remember this equation. और बहुत बार इस इक्वेशन के रिगार्डिंग आपको टाइम और N X naught, lambda X, इन सब की वैल्यूज दी होती है और आपको सॉल्व करना होता है, तो वो वाले काम भी हो जाएगा इसमें। तो इसको क्रैम कर लो इस इक्वेशन को, ये इक्वेशन किसी भी फॉर्म में आ सकती है, यूज करनी पड़ सकती है आपको direct. Moving to next question 111, हमें इसमें बोला है कि peak to peak value of a amplitude modulated voltage, एक वेव है मॉड्यूलेटेड है, उसकी पीक टू पीक वैल्यू दी हुई है, मैक्सिमम भी मिनिमम भी, हमें उसकी अनमॉड्यूलेटेड कैरियर वेव निकालनी है। यहाँ पर पहले ये समझो, सपोज ये वेव है तो इसकी हमें जो पीक टू पीक वैल्यू दी हुई है, मतलब यहाँ से ये एंड ये जो ये मैक्सिमम वैल्यूज हैं, तो मतलब ये वाली वैल्यू ये 8 वोल्ट दी है, तो एक्चुअल इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, इसकी हाफ, तो वो निकालेंगे पहले। मैक्सिमम वोल्टेज कितनी होगी, 4 वोल्ट, मिनिमम वोल्टेज कितनी हो गई, उसका भी हाफ कर दो, 1 वोल्ट। यहाँ पर अगर हमें कैरियर वेव की एम्पलीट्यूड निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है V max plus V minimum by 2। ये डायरेक्ट, इसमें कभी-कभी मॉड्यूलेशन फैक्टर भी निकालना पूछ लेते हैं, उसका फॉर्मूला होता है ये। दोनों लिख लो, मैंने साथ ही बता दिया क्योंकि क्वेश्चन तो वही है, बस थोड़ा-थोड़ा चेंज हो सकता है ना। नेक्स्ट 112 क्वेश्चन, इसमें बोला है कि इन चारों केसेस में से कौन-कौन सा case first law of thermodynamics को वायलेट कर रहा है। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स आपको पता होना चाहिए, W plus U delta U is equal to Q. तो इस इक्वेशन को एल्जेब्रिकली दिमाग में सोच के इनको सोचो तो आपको पता चलेगा only third option will follow first law of thermodynamics, बाकी तीनों वायलेट कर देंगी। तो इसका आंसर हुआ फोर्थ ऑप्शन।
नेक्स्ट 113, इसमें बोला है कि हमें एक वेवलेंथ दी हुई है, उसमें स्मॉल डी कैपिटल डी दिया हुआ है। अब हमें वहाँ पर विड्थ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा निकालनी है, बट उस अपरेटस को पूरे को हमने पानी के अंदर डुबो दिया उसके बाद, तो इस ऐसे केसेस में लैम्डा चेंज हो जाता है, उस पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फर्क आएगा। सो नाउ सॉल्व इट। अगर वो अपरेटस एयर में या वैक्यूम में होता तो उसकी विड्थ कितनी होती वो निकाल लेंगे सबसे पहले, 2 capital D lambda by small D, इनकी वैल्यूज पुट कर देंगे। लैम्डा हमारा एंगस्ट्रॉम में था तो टेन रेस्ट पावर माइनस टेन से मल्टीप्लाई, स्मॉल डी सेंटीमीटर में था तो टेन रेस्ट पावर माइनस टू। इसको सॉल्व करके आ गया ये। नाउ हमारा पूरा अपरेटस जो है वाटर में इमर्ज हो गया, यानी कि उसके जो भी उसकी वेवलेंथ होगी वो कुछ कम हो जाएगी बाय म्यू। या तो डायरेक्ट वेवलेंथ ही कम कर दो या फिर ये फॉर्मूला अप्लाई कर लो। जो नया एक्स डैश होगा, जो नई, अ, विड्थ होगी वो क्या आ जाएगी, एक्स बाय म्यू। इसको पुट कर दो, म्यू कितना था फोर बाय थ्री, ये आ गया हमारा। इसको सॉल्व करके आ जाएगा दिस। अब आंसर जो है मिलीमीटर में है उसे मिलीमीटर में चेंज करवा लो। सिंपल था question. Moving to next question 114, यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज नोट डाउन। सिर्फ इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, क्या दो ही बातें बताऊंगी इसकी जो याद रखने की हैं। इसमें हमें बोला है कि एक हाइड्रोजन सैंपल है, उसने कुछ एब्जॉर्ब किया, उसके बाद वो, अ, डी एक्साइट हो गया। डी एक्साइट होते टाइम नोट क्या करो यहाँ पर कि उसने 6 स्पेक्ट्रल लाइंस छोड़ी। अब हाइड्रोजन एटम जो है वो किस में, अ, कोई ना कोई सीरीज में आया होगा डेफिनेटली, तो उस पर वेवलेंथ में कौन सा फॉर्मूला लगेगा हमारा, ये वाला रिडबर्ग कांस्टेंट वाला। अब वो वापस ग्राउंड में आया है, ठीक है, हमें ये तो पता है कि वो 1 में आ गया, लेकिन हमें ये नहीं पता वो कौन सी वाली लेवल से नीचे आया। उसको निकालने के लिए, एन एफ की वैल्यू को निकालने के लिए हम ये 6 स्पेक्ट्रल लाइंस वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। कैसे? इसका फॉर्मूला होता है दिस। पॉसिबल स्पेक्ट्रल लाइंस कितनी होंगी हम निकालते हैं ना हमेशा कि इस लेवल से इस लेवल में आ रहा है तो पॉसिबल स्पेक्ट्रल लाइंस कितनी होंगी, n into N minus one by two. अब हमें एन नहीं पता लेकिन पॉसिबल स्पेक्ट्रल लाइंस तो पता है कितनी थी, 6। तो यहाँ से हमारी एन की वैल्यू आ जाएगी 4, यानी कि ये जो एन आया है ये हमारा एन एफ है, इसे पुट कर दो, हमारे पास आ गया ये लैम्डा का फॉर्मूला। अब इसमें याद क्या रखना है, आप हमेशा याद रखते हो आर की वैल्यू। आर की वैल्यू क्या होती है, 1.097 into ten raise to power seven. अब अगर ये वैल्यू पुट करोगे फिर इसका रेसिप्रोकल करोगे तो आपके लिए फिर हो जाएगा डिफिकल्ट। सो क्या पुट करना है आपको, 1 बाय आर की वैल्यू याद रखनी है और वो होती है ये।
हमेशा वन बाई आर की वैल्यू याद रखनी सिखाई जाती है आपको। Nine one one into ten raised power minus ten. इसको सॉल्व कर लो, आपके पास ये आ जाएगा। ये अप्रॉक्सीमेट इसके इक्वल आएगा नाइन सेवेंटी थ्री के। Now one hundred fifteen question, one hundred fifteen question में बोला एक सोलेनॉइड है जिसकी इंडक्टेंस और रेजिस्टेंस दिया आपको। आपको क्या बताना है कि कितने टाइम के बाद वो अपने करंट के फिफ्टी परसेंट पे आ जाएगा, यानी अगर उसमें करंट आई नोट है तो वो आई नोट बाय टू पे आ जाएगा। So I is equal to, इसमें फॉर्मूला यूज होगा ये, यहाँ पर आई जो है वो आई नोट बाय टू हो गया। So one minus e raised power minus t, यहाँ पुट कर दो, ये सॉल्व कर लो ऐसे। लॉग टू की वैल्यू आपको पता ही होगा, zero point six nine three is equal to this. Okay, तो हमारा ये आ गया, ये आंसर आपका मैच हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड से I think. Now question number one one six, इसमें आपको एक इक्वेशन दी हुई है वेव की, और आपको क्या बताना उसका direction cosine, direction with Y axis. इसको बोलते हैं हम डायरेक्शन कोसाइंस निकालना। सॉरी, इसका सॉल्यूशन मैं डालना भूल गई, मैं बता देती हूँ डायरेक्ट इसका सॉल्यूशन कैसे आएगा। डायरेक्शन कोसाइंस कैसे निकालते हैं, cos theta is equal to A Y by under root A X square plus A Y square plus A Z square. ठीक है, ए वाई क्यों? क्योंकि वाई एक्सिस के साथ है, अगर जेड एक्सिस के साथ होता तो ए जेड ऊपर आता, एक्स एक्सिस के साथ होता तो ए एक्स ऊपर आता। तो अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे, cos theta is equal to A Y के साथ कितना था टू, और जब इसका अंडर रूट निकालेंगे तो क्या आएगा फोर्टीन। तो हमारा जो थीटा आ गया which is equal to cos inverse two by under root fourteen. ये आपके ऑप्शन नंबर थर्ड। और अगर सपोज यहाँ आपको जेड एक्सिस के साथ पूछा होता तो आपका आंसर होता cos inverse three by root fourteen. इसको डायरेक्शन कोसाइंस बोलते हैं निकालना। आप इसे एक बार अगर फॉर्मूला देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट वन हंड्रेड एटीन, इसमें हमें बोला है कि एक एल लेंथ की जो हमारे पास यूनिफॉर्म रोड है उसमें एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा, वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे अपने घूम रही है और हमें उसके दोनों एंड्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। इसका फॉर्मूला होता है, सपोज हमारे पास ये रोड है, ओ इसका सेंटर है, ये अपने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे घूम रही है। यहाँ पर इसकी लेंथ होगी माइनस एल बाई टू, यहाँ होगी एल बाई टू। दोनों एंड्स के बीच में निकालना है तो दोनों का ही इंटीग्रेशन उठाएंगे। हम मान लेते हैं कोई एलिमेंट है डी एक्स यहाँ पर, जिसकी लेंथ डी एक्स है और जो एक्स दूरी पे है, एक्स डिस्टेंस पे है फ्रॉम द सेंटर। तो ई एम एफ इंड्यूस्ड कैसे निकालेंगे इसमें, उसका फॉर्मूला आता है ई एम एफ का बी एल वी। बी तो एज इट इज, एल कितना है मतलब उसकी लेंथ कितनी है डी एक्स, और वी क्या होता है ओमेगा आर। ओमेगा तो एज इट इज लिख दिया, आर मतलब उसका सेंटर से डिस्टेंस कितना है एक्स, तो ये पुट कर देंगे और इसको इंटीग्रेट करवा देंगे minus L to L, minus L by two से एल बाई टू तक, और ये आ जाएगा हमारा ज़ीरो। ठीक है, अगर एक एंड पे पूछते तो ज़ीरो से एल बाई टू इंटीग्रेट करवाते तो फिर कुछ और आंसर आ जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन 119, यहाँ पर हमें मैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल दिया हुआ है और हमें क्या निकालना, मैग्नेटिक फील्ड। तो इसको निकालने का तरीका होता है, हम निकाल देंगे इसका, अ, कर्ल, सॉरी, हम इसका डाइवर्जेंस निकालेंगे। ये जो होता है ग्रेडियंट होता है जो इसका, इसको लिखते कैसे हैं, curl x by curl by curl x I cap, curl y curl by curl y J cap and curl by curl Z K cap. इसका क्रॉस प्रोडक्ट करवा देंगे ए के साथ। इसका ग्रेडियंट निकाल रहे हैं, इसका मतलब क्या होता है पार्शियल इंटीग्रेशन, यानी कि अगर एक्स के साथ है तो एक्स के साथ ही, अ, सॉरी डिफ्रेंशिएट होएगा, पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। अगर एक्स के साथ है तो एक्स का होएगा, बाकी सबको कांस्टेंट मानेंगे। तो पहले इसका इसके साथ करवाओ, आई बाई सी तो कांस्टेंट निकल गया। लॉग का इंटीग्रेशन क्या होता है, सॉरी लॉग का differentiation one by x square plus y square, x का करेंगे तो टू एक्स प्लस, अब क्या हुआ यहाँ पर इसका आई कैप और इसका के कैप, इनकी भी क्रॉस प्रोडक्ट करवा दी। सेकंड में minus I by C and this, अब ये वाई के साथ हो रहा है two y by J cross K, और जेड के साथ इसलिए नहीं होगा, यानी के क्रॉस के क्या होता है ज़ीरो। तो ये आ गया हमारे पास, इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर आई क्रॉस के की वैल्यू क्या होती है माइनस जे कैप, और के क्रॉस के जे क्रॉस के की वैल्यू क्या होती है आई कैप। इस क्वेश्चन को लिख लेना, नोट कर लेना, फिर समझ आ जाएगा। तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा इसका। नाउ 120 क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन तो थोड़ा सा इजी क्वेश्चन है वैसे तो ये, लेकिन ना इसमें फॉर्मूला याद रखना पड़ता है। आपके प्लस वन में लास्ट में डॉपलर इफेक्ट आता है, उसका क्वेश्चन है ये। यहाँ पर हमें एक ट्रेन है, उसकी स्पीड लिखी हुई है, और उसने क्या किया, स्टेशन के पास पहुंचने वाली थी, 300 मीटर दूर थी, तभी उसने विसल दी जिसकी फ्रिक्वेंसी थी सिक्स फोर्टी हर्ट्ज, और कोई पर्सन उस प्लेटफॉर्म से 400 मीटर दूर खड़ा था, तो बताओ उसे कितनी सुनेगी।
वी एस क्या है, सोर्स की क्या है स्पीड, ये क्या है हमें फ्रीक्वेंसी जो उसने विसल की, ये है स्पीड ऑफ साउंड। अब सपोज ये ट्रेन बी पॉइंट पे है, प्लेटफॉर्म से 300 मीटर दूर है और प्लेटफॉर्म से तीन चार सौ मीटर दूर वो पर्सन खड़ा है, तो ट्रेन और उस पर्सन के बीच में कितनी दूरी होगी, 500 मीटर। इधर साइड इसकी जो वेलोसिटी है वो कितनी हो गई, जो हमने निकाली है हंड्रेड बाई थ्री जो दी हुई है, लेकिन इसकी जो वेलोसिटी है सोर्स की वो ए बी के अलोंग कितनी होगी, इस तरफ का कंपोनेंट निकालेंगे वो क्या होएगा, कंपोनेंट इसका वी एस कोस थीटा, ये आ गया 20 मीटर पर सेकेंड। यानी इसकी एपरेंट फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए हमें ये फॉर्मूला यूज करना है। इस फॉर्मूले में जब सब पुट करेंगे तो हमारे पास 680 हर्ट्ज आ जाएगा। अब ये फॉर्मूला आएगा डॉपलर इफेक्ट से और आपको वो फॉर्मूला लर्न करना पड़ेगा, उसके 6-7 केसेस हैं वो करने ही पड़ेंगे, अदरवाइज आपको ये क्वेश्चन लास्ट में छोड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि हमारे htet में अगर हमें फॉर्मूला याद है तो क्वेश्चन निकलेगा, वरना नहीं निकलेगा। सो, ये थे हमारे 120 तक क्वेश्चन। इसके बाद 30 क्वेश्चंस और रह गए, कोशिश करती हूँ वो जल्दी से जल्दी आपकी वीडियोस अपलोड कर दूँ। Till then please stay connected with the channel और अपनी सी डी पी की वीडियोस ध्यान से देख लो, क्योंकि they will help out a lot in your htet, coming htet. So तैयारी करते रहो, all the best, like the video and subscribe the channel. Thank you.